आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, question given है a certain galvanometer when shunted with a resistance of 5 ohm give a full scale deflection for 250 milliampere. Similarly, if a resistance of 290 ohm is connected in series with the same galvanometer, it gives full scale deflection for 25 volts. What is the resistance of the galvanometer? ठीक है, तो इस क्वेश्चन में हमें galvanometer के लिए रेजिस्टेंस फाइंड करना है। जो मैं galvanometer है उसको शंटेड किया गया है with the resistance of 5 ohm. Means that अगर फिगर से समझें तो ये मान लें कि हमारा ये galvanometer है, ठीक है। तो अगर इसमें जब हम इसको शंटेड कर देते हैं, मीन्स that इसमें शंट रेजिस्टेंस जोड़ देते हैं इसके पैरेलल में 5 ओम का, तो हमारा जो फुल स्केल डिफ्लेक्शन है ये हमारा कितने पे मिलता है हमें 250 मिली एम्पियर से हमें मिलता है, ठीक है। ये हमारे यहाँ से 250 मिली एम्पियर की करंट जब हम यहाँ से फ्लो करते हैं तो हमें फुल फुल स्केल जो डिफ्लेक्शन होता है वो हमें यहाँ से फाइंड होता है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन में कह रहा है similarly if a resistance of 290 ohm is connected in a series, ठीक है। अगर हम इसके सेकंड फिगर में देखें, अगर इस galvanometer के सीरीज में हम एक रेजिस्टेंस जोड़ दें जिसका जो हमें रेजिस्टेंस दिया गया है वो हमारा 290 ओम का है, ठीक है। ये हमारा galvanometer का रेजिस्टेंस है और फिर हमारा ये शंट रेजिस्टेंस लगा हुआ है, ठीक है, ये हमारा 5 ओम का रेजिस्टेंस लगा हुआ है। तो हमें जो फुल स्केल डिफ्लेक्शन मिलता है वो हमें 25 वोल्ट्स पे मिलता है, ठीक है। तो यहाँ से अगर हम देखें तो पहले हम इस केस की बात करते हैं, फर्स्ट फिगर से अगर हम देखें तो फर्स्ट फिगर से हम अगर केस की बात करें तो जो हमारी करंट आईजी यहाँ पे फ्लो हो रही होगी, galvanometer में जो करंट फ्लो हो रही होगी उसके लिए हमारे पास फार्मूला होता है IG equal to S upon S plus G into I, ठीक है। आई हमारी क्या है, आई हमारी फुल स्केल डिफ्लेक्शन है, ये हमारा शंट रेजिस्टेंस है जो हमें 5 ओम का गिवन है, ये हमारा शंट रेजिस्टेंस है, ये, ये हमारा 5 है, ठीक है, ये हमारा एस है और ये हमारा एस प्लस जी है, मतलब जी हमारा जो galvanometer रेजिस्टेंस है जो हमें फाइंड करना है, ठीक है। यहाँ से अगर हम इसे इक्वेशन फर्स्ट दे दें और सेकंड, सेकंड केस की बात करें सेकंड फिगर से, तो हमें यहाँ से अगर हम देखें तो हमारा जो वी होगा पोटेंशियल वो हमारा क्या हो जाएगा, आई अपान आर हो जाएगा, ठीक है। तो आर हमारा जो टोटल रेजिस्टेंस है इसमें galvanometer का रेजिस्टेंस भी ऐड है और हमारा जो 290 ओम का हमने एक सीरीज में रेजिस्टेंस और ऐड किया हुआ है, तो V इक्वल टू हमारा हो जाएगा यहाँ से। अगर यहाँ से करंट की हम बात करें तो पहले करंट के लिए इक्वेशन निकालते हैं यहाँ से, तो करंट के लिए यहाँ से जो इक्वेशन बन जाएगी वो हमारी यहाँ से बन जाएगी, यहाँ से जो हमारी करंट होगी हमारी galvanometer में अगर यहाँ से करंट जो आईजी अगर फ्लो हो रही होगी तो यहाँ से करंट हम आईजी ले लेंगे, तो करंट जो हमारी आईजी आ जाएगी वो हमारी आ जाएगी वी अपान आर। तो आर रेजिस्टेंस जो इसमें आईजी करंट जिसमें फ्लो हो रही है हमारी जी प्लस टू नाइन्टी हो जाएगा, जी प्लस टू नाइन्टी ओम का रेजिस्टेंस हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से अगर हम इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड को क्या करें इक्वल कर दें, मीन्स that ये हो जाएगा S upon S plus G multiply I equal to V upon G plus ninety. यहाँ से वैल्यू पुट करते हैं तो हम यहाँ से जी की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। एस की वैल्यू हमारी जो है वो हमें शंट रेजिस्टेंस हमें गिवन है 5 ओम का, ये हो जाएगा 5, जी की वैल्यू हमें फाइंड करनी है, ये हमारा आई जो हो जाएगा वो 25 मिली एम्पियर है, 250 मिली एम्पियर, तो 250 अपान 1000 कर देंगे, एम्पियर में हो जाएगा यहाँ से इक्वल टू वी जो हमारा है वो ट्वेंटी फाइव वोल्ट है, अपान जी हमें फाइंड करना है, ये हमारा नाइन्टी है, ठीक है। तो यहाँ से हमारी जो इक्वेशन आ जाती है वो आ जाती है hundred five plus G equal to हमारा हो जाएगा four fifty plus five G, means that यहाँ से अगर हम देखें तो ये हमारा हो जाएगा ninety five G equal to nine fifty, means that जो हमारा galvanometer का रेजिस्टेंस है वो हमारा कितना आ जाएगा, टेन ओम का आ जाएगा, ठीक है। मीन्स that अगर हम galvanometer का रेजिस्टेंस बताएं तो हमारा टेन ओम का रेजिस्टेंस होएगा, ठीक है। तो यहाँ से हमारा जो ऑप्शन हो जाएगा हमारा बी ऑप्शन सी हो जाएगा, जो हमारा रेजिस्टेंस होएगा galvanometer का हमारा टेन ओम का होगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।